नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel focus power पे। तो आज की जो जॉब अपडेट है, काफ़ी बड़ी काफ़ी बड़ी मात्रा में वैकेंसीज आउट की गई है। Central reserve police force CRPF के द्वारा टेक्निकल और ट्रेड्समैन ट्रेड के लिए पोस्टें जारी की गई हैं। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए। फॉर्म कब से चालू होंगे, क्या सिलेबस होगा, फीस कितनी रहने वाली है और कौन से स्टेट के लिए कितनी पोस्ट हैं, सब डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसी ही आपको रेगुलर जॉब अपडेट के लिए आप चैनल के साथ जुड़े रहें। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो पहला जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाला है वो 27 मार्च 2023 से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे और लास्ट लास्ट डेट जो रहेगी वो होगी 25 अप्रैल 2023। तो 25 अप्रैल 2023 तक आप इसका फॉर्म भर पाएंगे। इसमें सबसे बढ़िया बात यह है कि इन्होंने एग्ज़ाम डेट, एडमिट कार्ड की डेट सब चीज़ जारी कर दी है नोटिफिकेशन के साथ ही। तो एडमिट कार्ड का बता रखा है इन्होंने कि बीस बीस छः से पच्चीस छः के बीच में आपका एडमिट कार्ड आएगा और एक सात से तेरह सात दो हज़ार तेईस के बीच में एग्ज़ाम होंगे। तो तेरह दिन तक एग्ज़ाम चलेंगे इसके। ऑल इंडिया लेवल के एग्ज़ाम है, ऑल इंडिया से कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। फॉर्म इसके अप्लाई ऑनलाइन होंगे और किसी मोड से अप्लाई नहीं कर पाएंगे आप, तो ऑनलाइन मोड से अप्लाई होंगे। अब इसके सिलेक्शन प्रोसेस वगैरह सब डिस्कस करेंगे, तो उससे पहले देख लेते हैं पे स्केल। इसका लेवल थ्री का पे स्केल होने वाला है, जिसमें इक्कीस हज़ार सात सौ बेसिक हो बेसिक पे होगा, उसमें ग्रेड पे वगैरह जुड़ जाड़ के सब आपका जो होता है तीस पैंतीस हज़ार रुपये स्टार्टिंग सैलरी आपकी हो जाती है। तो मेल के मेल कैंडिडेट के लिए इसमें नौ हज़ार एक सौ पाँच पद है मेल कैंडिडेट, और फीमेल के लिए है एक सौ सात पद। तो ये होते हैं nine thousand two hundred twelve post, तो नौ हज़ार दो सौ बारह पोस्ट है टोटल। तो देखते हैं कौन सी ट्रेड के लिए है। तो ट्रेड है, काफ़ी ट्रेड है, टेक्निकल ट्रेड भी है और नॉर्मल ट्रेड्समैन के लिए भी है। तो सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज आउट है वो है ड्राइवर के लिए है, फिर मोटर मैकेनिक ट्रेड है इसमें, कॉबलर के लिए भी है, carpenter, tailor, brass band, pipe band, bugler, gardener, painter, cook, water carrier. Cook और वाटर कैरियर में भी काफ़ी अच्छी पोस्ट हैं। I think driver के बाद सबसे ज़्यादा पोस्ट है कुक और वाटर कैरियर में ही है। फिर वॉशरमैन की है, बार्बर की है, सफाई कर्मचारी की है। तो ये सभी पोस्टें और बाकी ये स्टेट वाइज भी दिया गया है कि स्टेट वाइज कितनी कितनी पोस्टें दी गई है। तो जैसे ये आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश में देख पा रहे होंगे 145 ड्राइवर की, मोटर मैकेनिक बाईस, कॉबलर सात, तो ऐसे ही देख पा रहे होंगे। तो ये अपने स्टेट वाइज आप अपनी पोस्ट देख सकते हैं कि कहाँ पे कितनी पोस्ट हैं, कौन सी उसके लिए। जैसे उत्तर प्रदेश में आप देख पा रहे होंगे दो सौ नब्बे ड्राइवर की, छप्पन मोटर मैकेनिक व्हीकल वालों की है। ऐसी कुक के लिए थ्री नाइन्टी एट पोस्ट है। तो काफ़ी पोस्ट है। उत्तर प्रदेश में भी तेरह सौ चालीस पोस्ट हैं। उत्तराखंड में देख पा रहे होंगे। उन्नीस पोस्ट ड्राइवर की है, दो पोस्ट मोटर मैकेनिक व्हीकल की है। तो ये सभी पोस्ट वाइज देख पा रहे होंगे आपके। टोटल जो पोस्ट है वो बॉयज़ के लिए है, मेल कैंडिडेट के लिए नौ हज़ार एक सौ पाँच है। बाकी फीमेल कैंडिडेट का जो पोस्ट है वो आप यहाँ देख पा रहे होंगे स्टेट वाइज। तो फीमेल कैंडिडेट के लिए किसी किसी स्टेट में ही आपको पोस्ट देखने के लिए मिलेगी। तो आगे बढ़ते हैं, क्या होने वाला है इसमें। और इसमें ऐड ऑन करा गया है पायनियर विंग का। तो इसमें क्या है, मैसून, प्लम्बर और इलेक्ट्रिशियन ट्रेड के भी जो कैंडिडेट होंगे उनको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं इसकी क्वालिफिकेशन की तरफ और एज क्राइटेरिया की तरफ। तो नेशनलिटी आप इंडियन सिटीजन होनी चाहिए और किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट है ड्राइवर कैंडिडेट के लिए, तो ड्राइवर कैंडिडेट 21 से 27 साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। बाकी S C S T O B C अगर आपका है तो उसमें एज रिलैक्सेशन जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग होता है, ओ बी सी का तीन साल, एस सी एस टी का पाँच साल, वो आपको मिल जाएगा। तो ड्राइवर कैंडिडेट के लिए 21 से 27 साल है। बाकी कांस्टेबल और motor mechanic vehicles, constable, M M V, cobbler, carpenter, tailor, brass, यानी कि बाकी जो भी ट्रेड है, रिमेनिंग ट्रेड है, सबकी जो एज लिमिट है वो है 18 से 23 साल। तो 18 से 23 साल है और सबके लिए एज लिमिट। और बाकी S C S T O B C का जो रिजर्वेशन होता है एज का वो आप देख पा रहे होंगे। एस सी एस टी के लिए पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल, एक्स सर्विसमैन के लिए तीन साल, और जो डिपेंडेंट चिल्ड्रन है उनके पाँच साल है। ऐसी जो गुजरात रॉयट्स में जो जिनके पेरेंट्स के लोग हैं उनके आठ साल है। तो इस तरीके से जो रिजर्वेशन होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का वो आपको इस वैकेंसी में पूरा देखने के लिए मिलेगा। फिर आगे बढ़ आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे इस इसका। बाकी सर्टिफिकेट क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, वो सब आगे बताते हैं। सबसे पहले क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। तो जो क्वालिफिकेशन है वो आपकी एज ऑन एक अगस्त 2023, तो एक अगस्त 2023 के अनुसार माना जाएगा। तो क्या है, ड्राइवर के लिए क्या मांगा गया, मैट्रिक्स मांगी गई, यानी दसवीं पास मांगा गया। और टेक्निकल क्वालिफिकेशन क्या है, हैवी ट्रांसपोर्ट व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए और आपका ड्राइविंग टेस्ट पास करना चाहिए रिक्रूटमेंट के टाइम पे। तो अलग से टेस्ट होगा, ट्रेड टेस्ट होगा, ड्राइविंग टेस्ट होगा ड्राइवर के लिए। सेकंड स्टेज जो होगा वो ड्राइविंग टेस्ट होगा, अगर आप वो पास करेंगे तभी आपको जॉब मिल पाएगी। मोटर मैकेनिक के लिए टेंथ टेंथ क्लास पास होनी चाहिए, टेन प्लस टू एग्जामिनेशन से। और टेक्निकल क्वालिफिकेशन दो साल की आपकी आईटीआई होनी चाहिए मैकेनिक मोटर व्हीकल ट्रेड के साथ, और वन वन ईयर का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए फील्ड में। और अगर ये नहीं है आपके पास तो आपका या तो अप्रेंटिस है मोटर मैकेनिक व्हीकल से और थ्री ईयर ड्यूरेशन का थ्री ईयर ड्यूरेशन और रिकॉग्नाइज ट्रेड से वन ईयर का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी और जो और जो ट्रेड हैं जो आपको ऊपर बताई थी, कॉबलर वगैरह, गार्डनर, उन सभी के लिए मैट्रिकुलेशन मांगा गया है। और आपका जो रिस्पेक्टिव ट्रेड है, टेक्निकल क्वालिफिकेशन में क्या है, रिस्पेक्टिव ट्रेड में आपको जो काम करना आना चाहिए। तो ये है इसकी क्वालिफिकेशन। बाकी मैसून, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन की भी वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको ट्रेड का, और मैट्रिकुलेशन से दसवीं पास होनी चाहिए, मैट्रिकुलेशन पास होनी चाहिए आप। और अगर आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होगा तो आपको प्रीफरेंस दी जाएगी इन इन ट्रेडों में। तो अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए आपको बता दिया, पोर्टल पे सत्ताईस तारीख से लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, सत्ताईस मार्च से, जो कि जो कि पच्चीस अप्रैल तक चलेगा। यहाँ पे टाइप टाइपिंग एरर हो रखा है शायद, तो ये पच्चीस चार होगा, तो पच्चीस अप्रैल तक इसको अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस हंड्रेड रुपीज़ रहने वाली है मेल कैंडिडेट के लिए, जो जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के होंगे। बाकी S C S T female candidate के लिए और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई फीस नहीं लगेगी। फीस आप ऑनलाइन बैंकिंग, भीम यूपीआई और नेट बैंकिंग से किसी से भी कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं। अब जो मेन इंपॉर्टेंट है वो एग्जाम सिटी। तो एग्जाम सिटी कहाँ होने वाला है आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का, जो आपका फर्स्ट टेस्ट होगा। तो आप अपने वीडियो को पॉज करके अपने स्टेट के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। जैसे हिमाचल प्रदेश हो गया चार है, जम्मू कश्मीर में दो है, झारखंड में चार चार स्टेट में दिया गया है। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं, जिस भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं आप देख सकते हैं। उत्तराखंड में जैसे देहरादून, हल्द्वानी, रुड़की तीन तीन सेंटर बनाए गए हैं। तो अपने स्टेट के अकॉर्डिंग आप चेकआउट कर सकते हैं एग्जामिनेशन सेंटर। अब सिलेबस देख लेते हैं, सिलेबस क्या होने वाला है। तो हंड्रेड क्वेश्चन होंगे हंड्रेड मार्क्स के, पच्चीस क्वेश्चन इसमें जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के आएंगे, पच्चीस जनरल नॉलेज और अवेयरनेस के आएंगे, पच्चीस मैथमेटिक्स के आएंगे और पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश या हिंदी में से आएंगे जो आप चूज़ करेंगे। टोटल जो ड्यूरेशन रहने वाली है एग्जाम की वो दो घंटे की रहने वाली है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और जो नेगेटिव मार्किंग है वो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की ईच होगी। अगर आप गलत करेंगे क्वेश्चन तो उसका zero point two five marks cut कर दिया जाएगा जो सही क्वेश्चन का होगा। तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग होगी। तो ये जनरल इंटेलिजेंस का जो सिलेबस है ये देख पा रहे होंगे। इसकी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे कि आप सिलेबस चेकआउट कर सकते हैं। फिर जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है वो वो देख लें आप, 170 हाइट होनी चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए, फीमेल कैंडिडेट के लिए होनी चाहिए 157। बाकी जब एस सी एस टी, अगर आप एस टी एरिया से, शेड्यूल ट्राइब एरिया से बिलोंग्स करते हैं तो आपके लिए हाइट कम है। बाकी गढ़वाल से डोगरा कुमाऊनी है हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए अलग अलग क्राइटेरिया हाइट का। तो ये आप देख पा रहे होंगे, ये लेफ्ट साइड के जो ब्लॉक है इसमें मेल के लिए और राइट साइड में फीमेल कैंडिडेट के लिए। तो ये आप देख सकते हैं अपनी एरिया के अकॉर्डिंग, रिजर्वेशन के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है चेस्ट कितनी होनी चाहिए। तो मेल कैंडिडेट के लिए होती है एलिजिबल केवल चेस्ट और आपकी 80 सेंटीमीटर की चेस्ट होनी चाहिए और एक्सपेंशन होना चाहिए मिनिमम 5 सेंटीमीटर का। तो ये आपका चेस्ट का क्राइटेरिया है। बाकी शेड्यूल ट्राइब्स वालों के लिए चेस्ट कम होती है और जो पहाड़ी इलाके हैं गढ़वाली, कुमाऊनी, तो इनके लिए भी चेस्ट का 78 रखा गया है। और बाकी एक्सपेंशन सबके लिए सेम है कि 5 सेंटीमीटर का मिनिमम एक्सपेंशन आपका होना चाहिए चेस्ट में। फीमेल कैंडिडेट की चेस्ट नहीं मापी जाती है, ये केवल मेल कैंडिडेट के लिए। अब बाकी देखते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट टेस्ट में क्या क्या होने वाला है। तो जो ट्रेड मेंशन कर रहा हूँ पहले इनके लिए driver, motor mechanic, gardener, painter, carpenter, brass band, pipe band, cobbler और टेलर, इन सभी को पाँच किलोमीटर भागना है चौबीस मिनट में मेल कैंडिडेट के लिए। अगर फीमेल कैंडिडेट है तो उनको सोलह सौ मीटर साढ़े आठ मिनट में भागना है। ये इन ट्रेडों के लिए ड्राइवर, मोटर मैकेनिक, व्हीकल और इसमें बुगलर ट्रेड भी शामिल है। अब cook, water carrier, barber, hair dresser, washerman, washer woman और सफाई कर्मचारी के लिए मेल कैंडिडेट के लिए 1600 मीटर 10 मिनट में, फीमेल कैंडिडेट के लिए 1600 मीटर बारह बारह मिनट में। बाकी जो लद्दाख रीजन से बिलोंग करेंगे उनके लिए थोड़ी अलग से छूट दी जाती है। और बाकी प्लम्बर, मैसून, इलेक्ट्रिशियन के लिए 1600 मीटर 9 मिनट में है मेल कैंडिडेट के लिए और 800 मीटर है 5 मिनट में। तो ये आप फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट आपका ये इसमें कंप्लीट हो जाएगा इतने में। वेट का जो होगा वो जो आपकी हाइट होगी उसके प्रपोजन में वेट आपका नापा जाएगा। ट्रेड टेस्ट में क्या क्या होगा वो आप यहाँ देख सकते हैं। बाकी अलग से सिलेबस से रिलेटेड अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें पूरा डिस्कस करेंगे कि कौन से कौन से ट्रेड के लिए क्या क्या आने वाला है। तो अभी मेन मेन पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। बाकी लास्ट में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। उसके बाद फाइनल लिस्ट लगने के बाद आपको सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी आई आई एग्जामिनेशन भी होगा इसमें, तो आई साइड भी ड्राइवर के लिए अलग है, मोटर मैकेनिक व्हीकल के लिए अलग है। तो ये आप देख सकते हैं आप कौन सी ट्रेड के लिए ग्लासेस मांगे गए हैं, किसमें बिना ग्लासेस के या कलर विज़न है, वो सब लिखा गया है। तो मेन पहले आपका ये आईडी, ये आपके डॉक्यूमेंट होनी चाहिए। मोड ऑफ सिलेक्शन आपका जो टेक्निकल ट्रेड है, टेक्निकल और ट्रेड्समैन के लिए जो मिनिमम पर पासिंग परसेंटेज है वो थर्टी परसेंट है यूआर के लिए, ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए पच्चीस परसेंट और बाकी अदर कैटेगरी के लिए ट्वेंटी परसेंट।
और बाकी जो पाइनियर विंग के हैं उनके लिए thirty five percent you are के लिए और बाकी के लिए थर्टी थ्री परसेंट है। तो ये है इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो आपके डिस्कस कर दी गई हैं इस वीडियो में। अगर आपको अप्लाई करना है तो आप एक बार डिटेल नोटिफिकेशन ज़रूर पढ़ें जो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कराया जाएगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये थी आज की अपडेट। अगर I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो और इसी तरह की जॉब अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार फॉर्म भरने से पहले आप ज़रूर नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।